Hello, Good morning students. Today I will explain Preparatory Assignment, Chapter No. 9, Okay? Share or Hearer. बच्चे आपको पता है जी Preparatory Assignment है, जी आपको सिर्फ एक्जाम के लिए, सिर्फ प्रिपेर करने के लिए हमने ये assignments बना रहे हैं, ठीक है बच्चे अच्छे से पढ़ देना, आपको जो एक्जाम में आ रहे हैं, उसकी assignment है, ठीक है? बच्चे आपको इस chapter की back exercise मेंने जो previous आप वीडियो बनाई थी, उसमें explain कर चुकी हो, इस chapter के question अंसर रहते थे, ठीक है? वो आज explain कर रहे हैं, फिर्स प्रिशन है, हिरन गास चर्ते चर्ते कहां पहुंच गया था, उत्तर क्या है, हिरन गास चर्ते चर्ते शेर के पास एक खारे हो रहा था, उत्तर है, शेर इस बात का अशार्य हो रहा था कि हिरन उसे देखकर चरा भी नहीं डंक रहा था, next question है, हिरन ने अपनी शेर पड़े धबल के बारे में शेर को क्या बताया, उत्तर है, हीरन ने निडरता से शीर को बताया कि मैं एक शीर मारता हूँ और मेरे बदनपत रंत एक दबा बन जाता है ठीक है, next है, last question, इस chapter का शेर और सियार को एक साथ देखकर हीरन ने क्या सोचा? उत्तर है शीर और सियार को एक साथ देखकर हीरर ने सोचा अब तो मैं मारा गया फिर हीरर ने मरने से पहले हिम्मत से काम लिया ठीक है उन्हों ने उसको देखके क्या सोचा कि अब तो मैं मारा गया कि मुझे मार देंगे ठीक है फिर उसने हिम्मत और साहस से काम लिया ठीक है नेक्स है बच्छे, नेक्स चेप्टर है परिलोग, ठीक है, चेप्टर नमबर टैन परिलोग, ठीक है बच्छे, ये भी आपको एक्जाम में आएगा, अच्छे से जो मैं चीज करवा रहे हैं, अच्छे से कर ले ना, ठीक है, ठीक है, वही वही चीज आपको एक्जाम में आ लगना ठीक है आगे है सेह कत्नों के सामने गर्ध कत्नों के सामने का निशान लगाई है ठीक है फिर्स्ट है बच्ची सोफे पर सोई थी this is wrong, ठीक है? जीक है, रूफर्स next है, बच्ची ने सपने मग ओड़न को टोला देखा yes, उसने सपने में ओड़न को टोला देखा, राइट है ठीक है, ठीक है, बच्चे है next है, पडियोओ ने मुटत हाथ में पकड़ा हुआ था रॉंग ठीक है परियों के पास जादी छड़ी थी नेस्ट है बच्ची परियों को जगा रही थी नो ठीक है नहीं जगा रही थी ठीक है बच्ची इस चैप्टर के आपको सिर्फ यह याद दे जाए दो चीज़ें ही आएगे एक शबदर ठीक है और ट्रूफोस ठीक है बच्ची अच्छी से प्रपेर कर ले ना ना थेंक यू एब नाइस टे